नमस्कार दोस्तों, मैं Nitin और स्वागत है आपका हमारे चैनल TECH NITIN पर। दोस्तों, पिछले वीडियोस में हमने जो लेक्चर पढ़ा था उसमें हमने कुछ रिलेशंस देखे थे। सो आज की वीडियो में हम देखेंगे packing of particles in crystal lattice. So दोस्तों, आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक बटन जरूर प्रेस कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा हमारे चैनल को इसी तरह के वीडियोस के लिए। बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको अपडेट्स मिलती रहे। दोस्तों, इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि उनको भी ये पता चलना ज़रूरी है। दोस्तों, ये सीरीज़ मैंने इसलिए स्टार्ट की है ताकि आ, मैं जानता हूँ बहुत सारे लोग जो है पेड कोर्सेज खरीदते हैं ऑनलाइन, बट ये मैंने इनिशिएटिव इसलिए स्टार्ट किया है कि जो बच्चे नहीं खरीद सकते हैं ऑनलाइन कोर्स, उनको मैं ये कोर्स देना चाहता हूँ जो कि बिल्कुल फ्री में है और यूट्यूब पे अवेलेबल है। सो ट्वेल्थ का ये सिलेबस है और बिल्कुल फ्री में आप इसे देख सकते हैं, ठीक है। बहुत सारे लोग इसके पैसे भी लेते हैं, बट मैं आपको ये फ्री में दे रहा हूँ। सो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए। तो चलिए हम हमारी वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों देखिए, packing of particle in crystal lattice. तो यहाँ पे सबसे पहले पॉइंट देखिए, constituent particle of crystalline solid are close pack. दोस्तों, अभी तक हम डिस्क्राइब करते आए कि जो सॉलिड होता है उसके अंदर, जो Crystalline Solid होता है उसके अंदर कुछ कॉन्स्टिट्यूएंट particles होते हैं। सो वो किस तरह से होते हैं, वो होते हैं क्लोजली पैक्ड। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, while describing the packing of particle in a crystal the individual particle are treated as hard sphere. अब जब भी हम डिस्क्राइब करते हैं जो कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल होते हैं crystal के अंदर, तो किस तरह से दिखते होंगे, तो बेसिकली हम उसे कंसिडर करते हैं कि वो एक हार्ड स्पीयर दिखते होंगे, राइट। सो हार्ड स्पीयर आप अज्यूम कीजिए। तो देखिए, the closeness of particle maximise the inter particle attraction. So जितने particles जो है क्लोज रहेंगे उतना ही उनके बीच का जो इंटर पार्टिकल अट्रैक्शंस रहेगा वो मैक्सिमम रहेगा। सो, ये चीज़ें यहाँ पे तीन पॉइंट्स हमने डिस्कस किए हैं। सो, अभी नेक्स्ट पॉइंट हम देखते हैं। ये कुछ बेसिक सी चीज़ें हैं वो आपको याद रखना है, ठीक है। तो देखिए, the number of neighbouring spheres that touch any given sphere is its coordinate number. अब देखिए, ये आप जब फिगर देखेंगे तब आपको पता चलेगा अच्छी तरीके से। सो, कहने का मतलब है कि जो भी स्पीयर रहता है उसके आजू बाजू के जितने भी स्पीयर उसके टच में आएंगे वो उनके कोऑर्डिनेशन नंबर रहेंगे, ठीक है। ये चीज़ आप ध्यान रखिए, इसका काम आपको आगे आएगा। उसके बाद देखिए, magnitude of the coordination number is measure of compactness of sphere in a close pack structure. तो जो मैग्नीट्यूड होता है, मीन्स कोऑर्डिनेशन नंबर का जो मैग्नीट्यूड होता है वो हम मेजर कैसे करेंगे, compactness of sphere in close pack structure. Mean जितना कॉम्पैक्ट रहेगा स्पीयर क्लोज पैक स्ट्रक्चर में उतना ही उसका मैग्नीट्यूड रहेगा, राइट।
नेक्स्ट बढ़ते हैं, the larger the coordination number the closer are the sphere to each other. में जितना ज़्यादा कोऑर्डिनेशन नंबर रहेगा उतने ज़्यादा जो स्पीयर रहेंगे, जो पार्टिकल के अंदर जो स्पीयर रहेंगे वो उतने ज़्यादा क्लोज रहेंगे, राइट। सो ये कुछ बेसिक पॉइंट्स आपको जो है, अ, याद रखने हैं packing of particle in crystal lattice, अ, जो हम टॉपिक पढ़ रहे हैं उसके बारे में, राइट। तो चलिए देखते हैं आगे। द थ्री डायमेंशनल, अब देखिए close pack structure, three dimensional close pack structure can be understood conveniently by looking at the close packing in one and two dimension. अब देखिए, अब यदि हमें समझना है कि, अ, जो थ-, थ्री dimension में जो close packing किस तरह से होती है, तो यदि हम वन एंड टू dimension की जो close packing समझते हैं तो आपको अच्छी तरीके से जो है, अ, ये समझ में आएगा। तो, अ, सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं close packing in one dimension, ठीक है। इसके बाद हम, अ, टू dimension देखेंगे और थ्री dimension देखेंगे, राइट। सो आज के वीडियो में तो close packing in one dimension और टू dimension हम एक्सप्लेन करेंगे और उसके, अ, आगे के, अ, वीडियोस में हम, अ, थर्ड dimension पढ़ेंगे, ठीक है। तो देखिए, close pack in one dimensional structure result by arranging the sphere to touch each other in a row. तो देखिए close pack in one dimension एकदम सिंपल है। यहाँ पे जो स्पीयर है बिल्कुल रो में अरेंज किए गए हैं, सो इसी को हम बोलेंगे close packing in one dimension, ठीक है। बिल्कुल सीधे सीधे, अ, एक रो में वो, अ, सारे जो स्पीयर्स है, मीन जो पर्सनल पार्टिकल स्पीयर है वो अरेंज किए गए हैं, तो उसी को हम यहाँ पे बोला है close packing in one dimension. अब टू dimension और थ्री dimension में हम, अ, एक स्पेसिफिक वे में उसे अरेंज करेंगे और जो हमें स्ट्रक्चर मिलेगा फिर उसे हम बोलेंगे, अ, close packing in two dimension या फिर, अ, close packing in three dimension, ठीक है। तो वो अभी आगे देखते हैं। सो ये जो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, राइट। सो वन dimension आपको ध्यान में आ गया होगा, जो, अ, स्पीयर रहते हैं वो बिल्कुल रो में अरेंज किए हुए रहते हैं। आप ये डायग्राम देख सकते हैं, तो यहाँ पे first second third fourth fifth six, ये बिल्कुल सारे के सारे जो स्पीयर है वो बिल्कुल अरेंज किए हुए, अ, गए हैं एक रो में। सो इस रो को हम, अ, बोलेंगे close pack in one dimension, ठीक है, close packing in one dimension. Okay, अब हम देखते हैं close packing in two dimension. तो देखिए close packing two dimensional structure result by stacking the row together such that they are in contact with each other. तो हमें अरेंजमेंट इस तरह से करनी होती है कि, अ, जो स्पीयर्स होते हैं वो एक दूसरे के कांटेक्ट में आना चाहिए, राइट। सो इसे हम, अ, प्लानर स्ट्रक्चर भी बोलते हैं। तो देखिए दो तरीके से हम, अ, टू dimension में स्ट्रक्चर, अ, मीन्स पैकिंग बना सकते हैं। सो एक है स्क्वायर close packing और दूसरा है hexagonal close packing. तो, अ, वन बाय वन देखते हैं।
क्या चीज़ है ये। तो देखिए वन डायमेंशनल, सबसे पहले स्क्वायर Close Packing देखते हैं। One dimensional row of close packing sphere are stacked over each other such that they are sphere align vertically and horizontally. तो अभी हमने थोड़ी देर पहले वन डायमेंशनल, अ, Packing देखी थी, उसमें क्या था, अ, एक रो में थे सारे के सारे स्पीयर। तो वैसे, अ, सारे स्पीयर के रोज को हम एक के ऊपर एक रख दे तो हमारा स्क्वायर Close Packing बन जाता है, राइट। तो उसके बाद देखिए in this arrangement every sphere touches four neighbouring sphere. अब देखिए इस अरेंजमेंट जैसा हम, अ, मैंने अभी बताया वैसे हम यदि अरेंज करते हैं इस स्पीयर को तो हमें जो है चार नेबरिंग स्पीयर मिलते हैं एक स्पीयर के। जो पर्टिकुलर स्पीयर हम, अ, पकड़ेंगे उसके आजू बाजू में चार स्पीयर हमें मिलेंगे नेबरिंग। तो उसी से, अ, इसके कुछ पॉइंट्स, अ, आगे, अ, देखते हैं हम अभी। देखिए hence two dimensional coordination number is four. तो इसका जो कोऑर्डिनेशन नंबर रहेगा, टू डायमेंशनल कोऑर्डिनेशन नंबर ये रहेगा फोर, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे चार जो स्पीयर है कांटेक्ट में आ रहे हैं। तो देखिए square obtained by joining the centre of this four closest neighbour. तो देखिए अब ये जो, अ, चार स्पीयर कांटेक्ट में आ रहे हैं, इनके सेंटर्स को यदि हम जोड़ दें तो हमें एक स्क्वायर मिलता है। तो ये स्क्वायर, अ, होने की वजह से ही हम क्या करते हैं, इस टू डायमेंशनल Close Packing को square close packing in two dimension भी बोलते हैं, ठीक है। वही पॉइंट आगे लिखा है, देखिए therefore this two dimensional close packing is called as square close packing in two dimension. तो देखिए, अ, डायग्राम एक दी गई है आपके रेफरेंस के लिए। तो यहाँ पे देखिए, अ, जो नेबरिंग स्पीयर है वो बिल्कुल चार है और बीच में एक स्पीयर है, तो उसके सेंटर्स को यदि हम जोड़ते हैं तो यहाँ पे हमें मिल रहा है एक स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं सेकंड। अब देखिए सेकंड जैसे कि मैंने बताया था, स-, अ, एक स्क्वायर है और दूसरा hexagonal Close Packing है। तो देखिए इसमें क्या-क्या चीजें होती है और कैसे हम अरेंज करते हैं वो देखते हैं पॉइंट टू पॉइंट। तो देखिए in this arrangement each sphere touches six closest neighbour. तो इस अरेंजमेंट में क्या होता है, देखिए जो हमने रो बनाए थे, अब इसमें क्या होता है, एक, अ, पॉइंट छोड़, एक स्क्वायर छोड़ के हमें अरेंजमेंट बनानी होती है, वो आगे हम, अ, इसमें देखेंगे फिगर में। तो देखिए पहले डिस्कस कर लेते हैं point. In this arrangement each sphere touches six closest neighbour. वहाँ पे चार हो रहे थे स्क्वायर में, अब इसमें हेक्सागो-, hexagonal में जो है छः जो नेबरिंग स्पीयर को ये टच करता है, जो पर्टिकुलर स्पीयर है। उसके बाद देखिए इसलिए इसका कोऑर्डिनेशन नंबर छः हो जाएगा ऑब्वियसली। अभी पिछले इसमें हमने चार देखा था क्योंकि चार स्पीयर आ रहे थे कॉन्टैक्ट में, इसमें छः आ रहे हैं, इसलिए जो कोऑर्डिनेशन नंबर होगा टू डायमेंशनल वो हो जाएगा सिक्स, ठीक है। उसके बाद देखिए regular hexagon is obtained by joining the centre of this six closest sphere. अब देखिए ये जो सिक्स क्लोजेस्ट स्पीयर है इनके सेंटर्स को यदि हम ज्वाइन कर दे तो हमें एक रेगुलर हेक्सागोन मिलता है। सो, उसी की वजह से इसका जो नाम है हमने, अ, hexagonal, अ, जो है Close Packing, अ, स्ट्रक्चर भी हम उसे बोलते हैं।
देखिए नेक्स्ट पॉइंट देखिए, coordination number in hexagonal close packing in two dimension is higher than square close packing in two dimension. तो देखिए कोऑर्डिनेशन नंबर ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पे छः और वहाँ पे चार है तो बड़ा रहेगा स्क्वायर close packing से। उसके बाद देखिए the free space in this arrangement is less than square packing making it more efficient packing than square packing. तो इसमें जो स्पेस हमें मिलती है Hexagonal में वो ज़्यादा सॉरी कम होती है as compare to square packing. तो ये बहुत इफिशिएंट तरीका है Packing करने का, ठीक है। उसके बाद देखिए this free spaces are triangular in shape and are two types. तो बेसिकली ये ट्रायंगुलर शेप के हमें मिलते हैं, जो फ्री स्पेस मिलता है उनके बीच का स्पीयर के, वो जो ट्रायंगुलर शेप है और दो टाइप का होता है। तो देखिए apex of the triangular voids in alternative rows point are upward and downward. वो अभी मैं फिगर में आपको बताऊंगा। एपेक्स जो होते हैं अपवर्ड और डाउनवर्ड होते हैं जो अल्टर, अल्टरनेट रोज होते हैं उनमें। तो अभी आगे आपको एक डायग्राम मैं दिखाऊंगा, उसमें आपको अच्छी तरीके से क्लियर यहाँ पे हो जाएगा। ओके, तो आप डायग्राम देख पा रहे होंगे, इसमें देखिए हमने अल्टरनेट अरेंज किया। देखिए तो यहाँ पे देखिए जो एक स्पीयर है वो छः स्पीयर के कॉन्टैक्ट्स में आ रहा है और ये छः जो स्पीयर है इनको, इनके सेंटर को यदि हम जोड़ते हैं तो देखिए एक हेक्सागोन, रेगुलर हेक्सागोन बन रहा है, इसलिए इसका कोऑर्डिनेट नंबर क्या है, छः है। स्क्वायर Packing में क्या हो रहा था, उसमें सिर्फ चार ही आ रहे थे, इसलिए वो स्क्वायर बन रहा था, राइट। इसमें हेक्सागोन बन रहा है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है और इसकी डायग्राम भी ध्यान रखनी है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू यदि आपको पूछता है तो, और अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करना है। दोस्तों देखिए हम थोड़ा-थोड़ा एक्सप्लेन कर रहे हैं क्योंकि आपको अच्छे तरीके से समझ में आना चाहिए, हर एक टॉपिक आपको अच्छे तरीके से समझ में आना चाहिए और आप बोर नहीं होना चाहिए, इसलिए हम छोटे-छोटे वीडियोस बना रहे हैं ताकि आपको बेहतर अंडरस्टैंडिंग हो सके। सो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो मैं चाहता हूँ कि आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, जो पढ़ना चाहते हैं केमिस्ट्री इजी लैंग्वेज में उनके साथ शेयर कीजिएगा। सो पूरी प्लेलिस्ट हमने बना रखी है, जिनको पुरानी वीडियोस देखी है वो देखने हैं वो प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। स्टार्टिंग से हमने पढ़ा है काफ़ी एफिशिएंट वे में, तो आपको आप इजीली ये समझेगा। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो लाइक ज़रूर कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल नोटिफिकेशन आइकन प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको रेगुलर टाइम टू टाइम मिलती रहे।